Hello दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और GTU daily take के इस नए वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोज की तरह ताज़ा टेक की खबरें मैं आपके लिए लेके आया हूं वीकेंड के बाद। और वीकेंड पे हमने टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो डाला था, क्या आपने देखा? बहुत सी ऐसी चीजें बताते हैं जो कि आपको अपने स्मार्टफोन को और बेहतर यूज करने देते हैं और थोड़ा स्वैग लेवल ऐड हो जाता है जो कि बाकी और लोगों को नहीं पता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की टेक न्यूज के साथ, लेकिन उससे भी पहले टेक पोल के बारे में बात कर लेते हैं। तो टेक पोल में मैंने यहाँ पे डाला था भाई क्या आप हुआवे या फिर ऑनर का फोन यूज करते हैं? तो यहाँ पे 12% लोग बोल रहे हैं जी हाँ हम तो यूज करते हैं, और यहाँ पे नो बोल रहे हैं 84% जिनको सॉर्टेड है। और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हाँ भाई यूज करते हैं लेकिन बेचने वाले हैं। और अगर आप इसका फोन यूज करते हैं हुआवे या ऑनर का और आपने अभी तक बेचने का मन नहीं बनाया तो बेचने का मन बना लो, क्योंकि इंडिया में ये दोनों कंपनी बैन हो सकती है, ऐसा हमने बताया था पिछली कुछ टेक न्यूज में। देखते हो आप टेक न्यूज? अगर आप देखते हो तो आपको पता होगा, नहीं देखते तो अभी मैंने बता दिया। इसी बात पे वीडियो को लाइक कर दीजिए। शुरुआत करते हैं पहली खबर के साथ। दोस्तों पहली खबर आ रही है अनुज की तरफ से। अनुज जो कि पोको इंडिया हेड है, उन्होंने यहां पे डाल दिया है कि get ready to unleash mad performance, यानी कि वो हिंट दे रहे हैं Poco X3 Pro के बारे में जो कि बहुत जल्द आने वाला है। उसकी लॉन्च डेट इन्होंने बता दी है 30 मार्च को ये फोन लॉन्च होगा और X3 से डेफिनेटली बेहतर होगा। I hope कि इसकी परफॉर्मेंस और भी उम्दा हो, क्योंकि ये लोग पूरी तरह से इसको बोल रहे हैं कि भाई ये कमाल का होने वाला है। इसके जो बैनर इमेज है उसे देख के लग रहा है बिजली से निकल रही है फोन में से, तो I hope कि एक बढ़िया परफॉर्मेंस के साथ ये फोन आए। लेकिन एक और फोन है ना जो पोको का सब लोग वेट कर रहे हैं, उसके बारे में भी कुछ अपडेट आया है। पोको ग्लोबल की तरफ से आया वो अपडेट, और वो है 22 मार्च का। तो 22 मार्च को लॉन्च करने वाला है पोको एक फोन, और वो हो सकता है पोको F series का फोन। अब ये 22 मार्च को ये फोन आने वाला है, लेकिन इंडिया कब आएगा? इंडिया भी बहुत जल्द आएगा, लेकिन पहले Poco X3 Pro आएगा, उसके बाद पोको F series का F2 या F2 Pro आ सकता है। दोस्तों अगली खबर आ रही है यहाँ पे गैजेट्स डेटा की तरफ से। इन्होंने बोला है कि Redmi launch करेगा एक गेमिंग फोन चाइना में, और ये बिल्कुल टॉप एंड का गेमिंग फोन होगा। इसमें आपको MediaTek का Dimensity 1200 वाला चिपसेट मिलेगा, और ऐसे में ये गेमिंग फोन पहले चाइना में आएगा। कब आएगा? मिड ऑफ मार्च या फिर एंड ऑफ अप्रैल। मार्च तो आ गया मिड, लेकिन एंड ऑफ अप्रैल के अंदर हो सकता है ये फोन आ जाए, अप्रैल में आ जाएगा। और यहाँ इंडिया में भी लॉन्च होगा, क्योंकि Xiaomi अब मुकाबला करने वाला है Asus ROG Phone 5 से, जो कि लॉन्च हो चुका है। लेकिन क्या MediaTek का Dimensity 1200 compete कर पाएगा Snapdragon 888 से? क्या लगता है आपको? कमेंट में बताना अपना ओपिनियन। दोस्तों गूगल ने लीक कर दिए हैं बहुत सारे फोन अपने AR core के थ्रू, और सबसे ज्यादा एक्साइटिंग फोन है यहाँ पे Zenfone 8 Flip। अब एक्साइटिंग क्यों है? क्योंकि इसमें आपको फ्लिप डिजाइन वाला कैमरा मिलेगा। अगर आपको याद नहीं है तो मैं Asus Zenfone 6 की बात कर रहा हूं, जिसमें जो कैमरा था वो रियर कैमरा ही फ्रंट कैमरा बन जाता था, यानी कि 48 मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती थी। तो ऐसा ही कुछ Zenfone 8 Flip में हो सकता है, और ये थोड़ा उससे पतला भी होगा, लाइटर भी होगा, और इसमें तो Snapdragon 888 तो बनता ही है। लेकिन साथ ही साथ गूगल ने और फोन भी लीक कर दिए है। यहाँ पे हम दिख रहा है LG Stylo 7, जो कि कोई फर्क नहीं पड़ता इंडिया में, तो LG की इतनी कोई औकात ही नहीं है कोई उनका फोन लेने जाए। बट एनीवेज, Jokes aside. और मोटोरोला का मोटो G100 शायद उनका गेमिंग सीरीज का फोन है कोई, ओप्पो रेनो 5A, इसको भी वेट आप कर सकते हो। सैमसंग का A52 4G, A72 4G, ये दोनों भी 4G phone है तो इनका तो वेट कर सकते हो। और 8 Pro भी देखा गया है। तो ये सारे फोन गूगल ने लीक कर दिए, अब गूगल को आके करो पेनलाइज। बात करते हैं अगले फोन की। गूगल की तरफ से एक खबर आ रही है Google Pixel 5a के बारे में। ऐसा कहा जा रहा है G रोम 2 नाम का ये फोन हो चुका है सर्टिफाइड इंडिया की BIS website पे। अब इंडिया की BIS website वो वेबसाइट है जहां पे सारे फोन इंडिया में लॉन्च होने से पहले सर्टिफाई होते हैं, तो वहां पे सर्टिफाई हो गया, यानी कि पिक्सल 5a आने वाला है। हमने पहले ही बताया था कि पिक्सल की सीरीज के अंदर पिक्सल 4a की सक्सेस के बाद Google Pixel 5a लेके आएगा, लेकिन इतनी जल्दी लेके आएगा ये नहीं पता था। तो मोस्ट प्रोबेबली ये फोन भी इस मंथ के एंड तक लॉन्च हो जाएगा। तो Google Pixel 5a with better cameras is coming very soon to India. दोस्तों गलती हो गई, Google Pixel 5a पहले जल्दी नहीं आएगा, थोड़ा देर से आएगा। मैंने कहा मेरी एक्साइटमेंट थोड़ी ज़्यादा बढ़ गई थी तो स्लिप ऑफ टंग हो गया। ऐसा कहा जा रहा है Google Pixel 5a India में जून तक आएगा, तो थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा। बढ़िया कैमरा के लिए तो वेट करना पड़ता है ना। दोस्तों बात करते हैं अगली खबर, और वो है HMD की तरफ से। HMD launch करने वाला है Nokia G10। अब G series का गेमिंग फोन हो सकता है, ये सस्ता गेमिंग फोन हो सकता है। अब पहला गेमिंग फोन होगा। नोकिया अपने फोन्स के अंदर पॉपुलर है कि भाई उनके फोन के अंदर आपको क्लीन UI मिलता है, साथ ही साथ उन फोन के अंदर आपको 2 साल पुराने प्रोसेसर मिलते हैं। तो ऐसे में इस तरह की इमेज के साथ क्या नोकिया लॉन्च कर पाएगा एक अच्छा सा गेमिंग फोन जो कि सस्ता भी होगा? देखते क्या होता है। नोकिया के G10 का वेट हम करेंगे और जैसा भी होगा आपको बताएंगे। अप्रैल 8 को ग्लोबल इवेंट में लॉन्च होगा, तो इंडिया में आने में I think कम से कम एक हफ्ता 2 हफ्ता लग ही जाएगा। दोस्तों बात करते हैं Realme 8 series के नए फोन्स के बारे में। यहाँ पे माधव सेठ जी ने ट्वीट डाल दिया है जिसमें सलमान खान भाई जो है फ्लॉन्ट कर रहे हैं Realme 8 series के इस फोन को। Realme 8 and 8 Pro दोनों आने वाले हैं, 108 मेगापिक्सल कैमरा, 24 मार्च को लॉन्च होगा इन फोन्स का 7:30 बजे। अनबॉक्सिंग हमारे चैनल पे नहीं मिलेगी आपको, हमें तो ब्लॉक कर रखा है Realme वालों ने। आप जाके बोल दो, अगर अनब्लॉक कर दे तो डिवाइस भेज देंगे, फिर आपको अनबॉक्सिंग ला देंगे, अदरवाइज खरीद के कर देंगे अनबॉक्सिंग यार। दोस्तों इंडिया का कहना है कि क्रिप्टो करेंसी पे फाइनली बैन ही लगने वाला है, और इंडिया ना सिर्फ बिटकॉइन और बाकी और क्रिप्टो करेंसी पे बैन लगाएगी, साथ ही साथ अगर आपके पास बिटकॉइन है तब भी आपको पेनल्टी लगेगी, अगर आपने बिटकॉइन कहीं भेज दिया तब भी आप पे पेनल्टी लगेगी, बिटकॉइन पे ट्रेडिंग की तब भी आप पे पेनल्टी लगेगी, और अगर आपने माइनिंग की तब भी आप पे पेनल्टी लगेगी। यानी कि आप किसी भी तरीके से बच नहीं सकते हैं अगर आप इंडिया में हैं और आपके पास बिटकॉइन है। और ये बहुत ही बुरी खबर है क्योंकि चाइना में भी जहां पे बिटकॉइन बैन हुआ है वहां पे बिटकॉइन को होल्ड करने पर, प्रोसेस करने पर कोई बैन नहीं है, लेकिन हाँ उसकी माइनिंग और ट्रेडिंग के ऊपर बैन है। लेकिन अब देखते हैं क्या होता है। ये बुरी खबर तो है, लेकिन शायद कुछ रास्ता निकलेगा। शायद 6 महीने मिलेंगे इंडिया के लोगों को, मेरे जैसे लोग जो कि बिटकॉइन में विश्वास रखते हैं और पैसे इन्वेस्ट करके बैठे हैं, आपको अपने पैसे निकालने के 6 महीने मिलेंगे। तो देखते हैं क्या होता है। I hope कि कुछ रास्ता निकल आए। क्या लगता है आपको? दोस्तों टेक ऑफ the day में आज यह है कि कैसे आप अपने प्रिंटर के अंदर इंक को ज्यादा चला सकते हैं और 10% ज्यादा पेजेस प्रिंट कर सकते हैं। ऐसा तब होगा जब आप एक लाइटर फॉन्ट यूज करेंगे जिसमें लाइटर स्ट्रोक होगा, तो उस केस में आपके प्रिंटर की जो इंक है वो कम लगेगी और आप 10% ज्यादा प्रिंटिंग कर पाएंगे। लेकिन कमाल की बात यह है कि अगर आप होम बेस्ड यूजर हैं, यानी कि ज्यादा प्रिंट आउट नहीं निकालते हैं डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, तो आपको पता भी नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप कमर्शियल यूजर हैं जो कि बहुत ज्यादा अपने प्रिंटर को यूज करते हैं, तब ये टिप आपके काम आएगी। तो कैसी लगी ये टिप बताना कमेंट्स में। दोस्तों टिप्स एंड ट्रिक्स के अंदर आज पहली टिप है उन लोगों के लिए जो कि Xiaomi का, Redmi का फोन यूज करते हैं। कैमरा की कुछ अमेजिंग टिप्स हमने आपको बताई हैं। अगर आपके पास MIUI 12 है तो सारी ट्रिक आपके काम की है, और अगर आप MIUI 12 से पहले वाला UI है तब भी आपको आधे से ज्यादा टिप्स पसंद आएंगी क्योंकि आपके फोन में ये चल जाएंगी। तो पढ़ लीजिए इनके बारे में, सब कुछ लिखा है हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में, लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। और अगली टिप भी सुन के जाइए। अगली टिप है कि कैसे आप वॉलपेपर का एक स्लाइड शो बना सकते हैं। कई बार आप विंडोज 10 यूज करते हैं, उस टाइम पे आप वॉलपेपर चेंज करना भूल जाते हैं, लेकिन एक वॉलपेपर से बोर हो जाते हैं। क्या हो कि वो ऑटोमेटिकली चेंज हो जाए, स्लाइड शो चल जाए। तो ये कैसे करना है, क्या करना है ऑटोमेटिक तरीके से बिना कोई परेशानी के, वो हमने बताया हिंदी और इंग्लिश दोनों में, आप जाकर पढ़ सकते हैं, लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में। दोस्तों अमेजिंग टेक कमेंट्स आपके सामने हैं। 3 लोग जिन्होंने बहुत ही बढ़िया कमेंट्स करे हैं उनको हम फीचर करें, ऐसे ही हम हर वीडियो में फीचर करते हैं। और अब बात करते हैं GTU Tech Hunt की। दोस्तों GTU Tech Hunt के बारे में इतना कहना है कि पिछले वाले न्यूज के अंदर GTU Tech Hunt कोई भी नहीं ढूंढ पाया, तो अभी भी अगर आप जाके ढूंढ सकते हो उस न्यूज को देख के, तो आप Amazon का वाउचर जीत सकते हो। और साथ ही साथ इस न्यूज के अंदर अगर आपको GTU Tech Hunt मिला है तो उसको टैग कीजिए टाइमस्टैम्प के साथ और अपना सोशल मीडिया का आईडी लिखना मत भूलिएगा, ताकि हम आपसे कनेक्ट कर पाएं और आपको बाद में आपका Amazon voucher दे पाएं। बहुत बहुत शुक्रिया आज की टेक न्यूज को देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय। वीडियो को लाइक करके जाना, बाय बाय।